Hello everyone, welcome to my YouTube channel. NCERT की class 6 की जो हमारी हिस्ट्री की सीरीज चल रही है, ये उसका सिक्स चैप्टर है जिसका नाम है नए प्रश्न नए विचार। इससे पहले हम पांच चैप्टर पढ़ चुके हैं, आप उनको जरूर चेक कीजिएगा, उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सिक्स चैप्टर चैप्टर को पढ़ने से पहले अगर आप पांचों चैप्टर पढ़ लेते हैं तो आपको ये चैप्टर थोड़ा अच्छे से समझ आ जाएगा, क्योंकि NCERT में या जो कोई दूसरे भी बुक होते हैं उनमें जो चैप्टर होते हैं वो प्रीवियस चैप्टर से कनेक्टेड होते हैं, उनकी लिंक आपस में जुड़ी हुई रहती है। अब जैसे चैप्टर नंबर सिक्स में बहुत से वर्ड ऐसे आने वाले हैं जिनको मैंने पहले वाली चैप्टर में अच्छे से एक्सप्लेन किया है, हमने वहाँ अच्छे से पढ़ा है। तो जब तक आप उन वर्ड को नहीं समझ पाएंगे, जब तक आपको उन वर्ड का मीनिंग नहीं पता होगा, तब तक आप इस चैप्टर को भी नहीं समझ पाएंगे। तो इसीलिए आपको प्रीवियस वीडियो को पहले देखना है, उसके बाद इस चैप्टर को शुरू करना है। अब इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले जैसे जैसे हम चैप्टर को पढ़ते जाएंगे तो आपको क्या करना है कि इसके नोट्स बनाने हैं, क्योंकि जब आप रिवीजन करेंगे तब आप पूरा तो चैप्टर नहीं पढ़ेंगे। और क्योंकि अगर आप यूपीएससी या किसी भी स्टेट पीसीएस की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो एंड टाइम में आपको क्या रहेगा कि रिवीजन के टाइम में सारे नोट्स आपको एक जगह चाहिएंगे। जैसे अगर आप NCERT कवर कर रहे हैं तो आप पूरा लेसन तब नहीं पढ़ेंगे, रिवीजन के टाइम में आपका वो सारा पढ़ा है, बस आपको मेन पॉइंट रिवाइज करने हैं, तो आपको इसीलिए नोट्स बनाने हैं। नोट्स को भी ऐसे बनाना है कि उसमें मेन मेन पॉइंट हो। नोट्स भी आपको ऐसे नहीं करना कि आप पूरी की पूरी बुक उस नोट्स में लिख रहे हैं। शॉर्ट नोट्स बनाइए जो आपको समझ आ सके लास्ट टाइम में। तो अब हम देखेंगे चैप्टर नंबर सिक्स के बारे में, नए प्रश्न नए विचार। इन हिस्ट्री सब्जेक्ट को क्या है, आपको रटना नहीं है, आपको उसके uh, समझना है, उसे उसे एज ए स्टोरी पढ़ना है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं नए प्रश्न नए विचार से। जैसा कि आप इस अध्याय का नाम समझिए, नए प्रश्न नए विचार, मतलब जो एक स्टूडेंट है वह उनके मन में नए नए प्रश्न आएंगे, जैसे जैसे वो प्रश्न पूछेगा तो उनके मन में नए नए विचार भी आते जाएंगे। ठीक है, इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं पहले उसके बारे में देख लेंगे। जैसे कि चैप्टर फिफ्थ तक हमने महाजनपद के बारे में पढ़ा था, उसमें हमने दो ही फिलहाल वज्जी और मगध दो के बारे में ही पढ़ा था। तो आपको उसको चैप्टर को रिवाइज करने के बाद आप जब ये चैप्टर पढ़ेंगे तो उसमें हम देखेंगे सबसे पहले बुद्ध के बारे में, जो महात्मा बुद्ध थे, कि उन्होंने किस तरीके से उनका जीवन जो पूरा काल रहा है, उनका जन्म कब हुआ और कब उन्होंने घर को त्यागा था, बौद्ध धर्म कब अपनाया था, मतलब बौद्ध धर्म की स्थापना कब की थी, ये सारी डिटेल हम इसमें देखेंगे। बौद्ध धर्म पढ़ने के बाद हम पढ़ेंगे उपनिषद के बारे में।
उपनिषद के बाद हम देखेंगे जैन धर्म के बारे में, ठीक है। दो धर्म इसमें है और एक उपनिषद है। उसके बाद हम संघ देखेंगे जो बौद्ध और जैन धर्म से ही संबंधित रहेगा। उसके बाद हम विहार देखेंगे कि किस प्रकार जैन और बौद्ध धर्म के जो भिक्षु घर त्याग करते थे ना, तो वो जहाँ जहाँ शरण स्थल बनाए बनाते थे कि अभी यहाँ पे रेस्ट करने का होगा, तो वो विहार कहलाते थे, ठीक है। तो इसमें फिर हम लास्ट में आश्रम व्यवस्था भी देखेंगे। तो कुल मिला के ये जो पूरा चैप्टर है वह जैन धर्म और बौद्ध धर्म के बारे में ही है। तो स्टार्टिंग हम बौद्ध धर्म से करेंगे। इसमें ये एक स्टोरी दी गई है जिसमें जैसे अभी हम रीडिंग स्टार्ट करने वाले हैं इस चैप्टर की स्टोरी से। वैसे ये स्टोरी इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है पर NCERT की बुक में दी गई है, इसीलिए आपको पढ़ना जरूरी है। अनघा नाम की एक लड़की है, वो पहली बार अपने स्कूल से सैर पर जा रही थी। इसके लिए उसने देर रात पुणे पुणे जो महाराष्ट्र में है से वाराणसी जो यूपी में है की एक ट्रेन पकड़ी। स्टेशन पर अनघा को छोड़ने आई उनकी माँ ने अध्यापिका से कहा, बच्चों को बुद्ध के बारे में बताने के साथ साथ उन्हें सारनाथ दिखाने भी ले जाइएगा। मतलब जो सारनाथ है वो बुद्ध से ही संबंधित एक स्थल है, उसके बारे में हम आगे पढ़ते जाएंगे। अब सबसे पहले हम देखते हैं बुद्ध। बुद्ध जो आपको पता है वो बौद्ध धर्म के संस्थापक थे, जिनका नाम एक्चुअल नाम था सिद्धार्थ, और जब उन्होंने बौद्ध धर्म की स्थापना की तो उसके बाद से वे गौतम कहे जाने लगे। उनका जो जन्म है वो 2500 वर्ष पूर्व हुआ था और जो बौद्ध धर्म था वो एक्चुअली जैन धर्म के बाद आया है। तो बौद्ध धर्म का अस्तित्व कैसे हुआ कि जो जैन धर्म था उसके नियम काफी कठोर थे, स्ट्रिक्ट रूल थे। तो जो जन साधारण के लोग थे उसमें सबका ये मतलब पॉसिबल नहीं था, सबके लिए ये पॉसिबल नहीं था कि वे जैन धर्म के जो इतने स्ट्रिक्ट रूल हैं उनको फॉलो कर सके। तो इसीलिए मध्यम मार्ग को अपनाते हुए कि न ज़्यादा ढिलाई देनी है न ज़्यादा स्ट्रिक्ट रूल रूल रखने हैं, तो महात्मा बुद्ध ने बौद्ध धर्म की स्थापना की थी। तो ये जो टाइम था ना जब बुद्ध धर्म अस्तित्व में आया, तब क्या था, जो लोगों का जीवन था उसमें बहुत स्पीड से चेंज आने लगे। जैसे हमने पांच में पढ़ा था कि पहले कैसे कि वह जनपद थे, वो मैंने आपको अश्वमेध यज्ञ के बारे में बताया था कि किस तरीके से राजा अश्वमेध यज्ञ करते थे और जो उनके घोड़े को रोक लेता था उनसे वह राजा युद्ध करते थे, लड़ाई करते थे, और अगर घोड़ा जिसने रोका है वो हार जाता था तो उसके क्षेत्र पर उस राजा का जो यज्ञ करा रहा है उसका अधिकार हो जाता था। तो ऐसे ऐसे करके उनका जो एरिया हो गया वो बढ़ता गया और वह महाजनपद होता गया। तो ये महाजनपद का है। अगर आपको डिटेल में पढ़ना है तो आप प्रीवियस चैप्टर को देखें।
फिर उसके बाद क्या हुआ कि और नए नए नगर बनने लगे और जो गांव जिसे अधिकांश जनता जो थी वो गांव में रहती थी, तो उसमें भी काफ़ी चेंजेस आने लगे। तो बहुत से जो विचारक थे वो इन परिवर्तनों को समझने का प्रयास कर रहे थे और जो जीवन का सच्चा अर्थ है वह भी वे जानना चाहते थे कि किस तरीके से पहली बात तो ये परिवर्तन हो रहे हैं और जो जीवन का क्या अर्थ है वह समझना वे चाहते थे। अब जो बुद्ध थे सिद्धार्थ, वे क्षत्रिय थे। क्षत्रिय क्या होते हैं? चार वर्ण जो मैंने आपको प्रीवियस चैप्टर में बताया था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, जो ब्रह्मा के शरीर से जिनकी उत्पत्ति हुई है ऐसा माना जाता है। इनका वर्णन ऋग्वेद में किया गया है। तो वे क्षत्रिय हैं महात्मा बुद्ध, और ये शाक्य नामक एक छोटे से गण से संबंधित है। युवावस्था में ही ज्ञान की खोज में उन्होंने घर के सुखों को छोड़ दिया और अनेक वर्षों तक उन्होंने भ्रमण किया, अनेक विचारों से वे मिले, चर्चा की उन्होंने, और उन्होंने ज्ञान प्राप्ति के लिए उन्होंने पहली बात तो घर त्याग दिया था। फिर उस उन्होंने ज्ञान प्राप्ति के लिए जो बोध गया है बिहार में, उन्होंने एक पीपल के वृक्ष के नीचे, इसमें एक नदी भी होती है जिसका नाम पुनपुन है, वो आप आगे की क्लास में पढ़ेंगे। वहाँ पे उन्होंने बहुत दिनों तक तपस्या की। तपस्या के बाद में उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ और जब तब तक वे सिद्धार्थ कहलाते थे, और जब उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ उसके बाद से वे बुद्ध कहे जाने लगे। तो आपको ये दोनों नाम ध्यान रखने हैं, ठीक है। और उसके बाद जब उनको ज्ञान प्राप्त हो गया तो वे वाराणसी के निकट स्थित सारनाथ गए, जहां उन्होंने पहली बार उपदेश दिया। तो आपको ये ध्यान रखना है कि महा सॉरी जो महात्मा बुद्ध हैं उन्होंने पहली बार अपना उपदेश कहाँ दिया था, वह दिया था सारनाथ में, और इसी का मेंशन ऊपर वाली स्टोरी में किया गया था। उनकी मृत्यु हुई थी कुशीनारा में, और जब उनकी मृत्यु से पहले उन्होंने अपना जो पहले वाला जीवन था, उन्होंने एक स्थान से दूसरे स्थान की यात्रा उन्होंने पैदल ही की थी और लोगों को शिक्षा दी। तो आपको इसमें नोट्स कैसे बनाने हैं, बुद्ध के बारे में लिखना है कि वे आ, किस गण से संबंधित थे, उसके बाद उन्हें ज्ञान प्राप्त कहाँ हुआ और उन्होंने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया, उनकी मृत्यु कहाँ हुई, उनका जन्म कब हुआ। तो ये सारी, और उनका बौद्ध धर्म की स्थापना से पहले उनका नाम क्या था, यानी उनका असली नाम क्या था जो सिद्धार्थ था। अब हम देखेंगे कि बुद्ध ने शिक्षा क्या दी। बुद्ध की शिक्षा थी कि जो जीवन है वह कष्टों और दुखों से भरा हुआ है और ऐसा हमारी इच्छा और लालसा के कारण होता है। मतलब इसमें जो चार आर्य सत्य हैं ना, जो आप आगे पढ़ेंगे डिटेल में, उसमें चार आर्य सत्यों के बारे में लिखा गया है कि दुख, दुख का कारण, दुख निवारण और दुख निवारण मार्ग। ठीक है, ये चार आर्य सत्य हैं कि सबसे पहले कि जो जीवन है वो दुखों से भरा हुआ है और इस दुख का कारण क्या है, हमारी इच्छाएं। जो इच्छाएं कभी पूरी नहीं होती, अगर इच्छाएं पूरी नहीं होती तो हम दुखी हो जाते हैं। तो मतलब दुख का मेन कारण क्या है, इच्छा और लालसा। जो हम हर चीज को पाने की इच्छा रखते हैं वो इच्छा हमारे दुखों का कारण है, क्योंकि हम उसे पूरा नहीं कर पाते। कभी-कभी ऐसा होता है कि चलो जो हमारी इच्छा है वो हम उसको प्राप्त कर लेते हैं, पर फिर भी हम उससे सेटिस्फाई नहीं हो पाते हैं, क्योंकि क्या होता है कि एक इच्छा हमने रखी वो पूरी हो जाती है, हम उसमें संतुष्ट नहीं होंगे क्योंकि हम उससे और ज़्यादा पाने की इच्छा रखेंगे। मतलब एक इच्छा पूरी होने के बाद ऑटोमेटिक हमारी दूसरी इच्छा कब डेवलप हो जाती है ये हमें भी पता नहीं चलता। अब दूसरी इच्छा जब पूरी हो जाएगी फिर हम तीसरी की तरफ मुड़ेंगे। अगर तीसरी पूरी नहीं होती है तो फिर हम दुख दुखी हो जाएंगे। तो इन शॉर्ट जो दुख का मेन कारण है वह है इच्छा। जो इच्छा अगर टेम्परेरी पूरी होती भी है तो वह आगे की ओर अग्रसर होती जाती है, वो बढ़ती जाती है। तो इस प्रकार हमारी इच्छाएं कभी मरने वाली नहीं है। जो बुद्ध ने ये जो लिप्सा है उसे कहा है तृष्णा। ठीक है, ये तृष्णा आपको वर्ड ध्यान रखना है। अब बुद्ध के अनुसार ये जो हम लालसा रखते हैं उससे मुक्ति कैसे पा सकते हैं, उससे छुटकारा कैसे पा सकते हैं, तो उसके लिए बुद्ध कहते हैं कि हमें आत्म संयम रखना पड़ेगा, मतलब खुद पे कंट्रोल रखना पड़ेगा। और उन्होंने एक तो ये बता दिया कि दुख का कारण क्या है, पहले तो शरीर दुख से भरा हुआ है, फिर दुख के कारण के बारे में बताया और उसका निवारण मार्ग क्या बताया कि आत्म संयम अपनाकर रखना है। तो ये तीन बातें ये हो गई। अब उन्होंने लोगों को दयालु होने और मनुष्यों के साथ साथ जानवरों के जीवन का भी आदर करने की शिक्षा दी। कहने का मतलब ओनली हमें जो मनुष्य हैं उनसे ही अच्छा व्यवहार नहीं करना, बल्कि जानवरों से भी करना है। उनका मानना था कि हमारे कर्मों के परिणाम चाहे वे अच्छे हों या बुरे, हमारे वर्तमान जीवन के साथ साथ बाद के जीवन को भी प्रभावित करते हैं। मतलब वे आगे के जीवन की बात कर रहे हैं, ठीक है। मतलब जो आज हम कुछ भी काम कर रहे हैं, अच्छा कर रहे हैं चाहे बुरा कर रहे हैं, वो वर्तमान जीवन पे तो इफेक्ट डालेगा ही, बाहर के जो बाद का जीवन है उसको भी प्रभावित करेगा कि हो सकता है आज हम कुछ अच्छा कर रहे हैं तो बाद में हमारे साथ अच्छा हो, हो सकता है आज हम कुछ बुरा कर रहे हैं तो आज हमारे साथ अच्छा हो पर बाद में जाकर कुछ बुरा हो जाए। तो ये सारी शिक्षा महात्मा बुद्ध ने लोगों को दी है।
अब जो बुद्ध की जो शिक्षा जो थी वो उन्होंने प्राकृत भाषा में दी थी, क्योंकि तब जो प्राकृत भाषा थी वो जनसाधारण के समझने की भाषा थी, लोग इजीली उसमें समझ सकते थे। तो उनके उपदेशों को अधिक से अधिक लोग समझे वो तभी हो सकता है ना कि उन जो लोग भाषा समझ रहे हैं उन्हीं में ही उपदेश या संदेश दिए जाएं। अब इसमें एक आपको फोटो दिख रहा है, वो है सारनाथ का स्तूप। आप इसका ये स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, मैं आपको जूम इन करके बता रही हूँ। जो सारनाथ का स्तूप है ये एक पूरी एक इमारत है, यहाँ पर ही बुद्ध ने अपना सबसे पहला उपदेश दिया था। और पहले ये मतलब खाली एक जगह थी, पर वहाँ पे उपदेश देने के बाद उनकी स्मृति में वहाँ एक स्तूप बना दिया गया। अब स्तूप क्या होते हैं वो हम आगे पढ़ेंगे। अब बुद्ध आगे कहते हैं कि लोग किसी शिक्षा को केवल इसलिए स्वीकार नहीं करें कि यह उनका उपदेश है, बल्कि उसे अपने विवेक से मापें। देख, जैसे कि लोगों से उनकी अपील थी कि अगर वो बौद्ध धर्म को मान रहे हैं तो उनके उपदेश को इसीलिए नहीं माने कि वो बुद्ध ने बताया है, वे अपने विवेक यानी अपने अंदर भी उसे अपना जो बुद्ध कह रहे हैं उनको वो फॉलो करें। अब हम एक स्टोरी के बारे में पढ़ेंगे, किसा गौतमी की कहानी। ये एक फेमस कहानी है, आप सब लोगों ने भी पढ़ी होगी, और जिन्होंने नहीं पढ़ी वो आज पढ़ लें। एक समय की बात है, किसा गौतमी नाम की एक स्त्री का पुत्र मर गया। इस बात से वह इतनी दुखी हुई कि वह अपने बच्चे को गोद में लिए नगर की सड़कों पर घूम घूम कर लोगों से प्रार्थना करने लगी कि कोई उसके पुत्र को जीवित कर दे। ठीक है, तो इसको देखते हुए एक व्यक्ति उसे बुद्ध के पास ले गया। बुद्ध ने कहा, मुझे एक मुट्ठी सरसों के बीज ला कर दो, मैं तुम्हारे पुत्र को जीवित कर दूंगा। तो वो जो लेडी थी किसा गौतमी, वह इससे बहुत खुश हो गई। पर जैसे ही वह बीज लाने के लिए जाने लगी तब बुद्ध ने उससे रोका और कहा, ये बीज एक ऐसे घर से मांग कर लाओ जहां किसी की मृत्यु नहीं हुई हो। बात तो केवल बीज लाने की थी, पर उसमें एक शर्त रखी गई थी कि ऐसे घर से लाना है जहां किसी की मृत्यु नहीं हुई हो। तो किसा गौतमी निकलती है और जहां जहां जाती है तो वहां वहां उस घर में उसने पाया कि हर घर में किसी न किसी की मृत्यु हुई है। किसी के पिता, माता, बहन, भाई, पति, पत्नी, बच्चे, चाचा, चाची, दादा, नानी, नाना, नानी, किसी न किसी की मृत्यु हुई थी। तो उससे उसको ये सबक मिला कि जैसे किसी का जीवन है तो उसकी मृत्यु होना निश्चय ही है, उसे हम वापस नहीं ला सकते। तो किसा गौतमी ने बुद्ध से यह शिक्षा प्राप्त की थी। ये एक बेसिक स्टोरी है वैसे। अब हम देखेंगे उपनिषद के बारे में।
अब जिस समय उपनिषद क्या होता है, पहले मतलब उपनिषद का जो मीनिंग होता है ना, वो होता है कि गुरु के समीप बैठना। जैसे कि कोई गुरु है वो जो उच्चारण कर रहा है तो जो उसके पास में बैठकर जो उसके स्टूडेंट हैं वो उन विचारों को सुने। तो वैसे उपनिषद का अर्थ ये है, इसका शाब्दिक अर्थ की बात कर रहे हैं, उसका जो डिटेल में है वो भी हम इसकी रीडिंग के साथ साथ समझेंगे। जिस समय बुद्ध उपदेश दे रहे थे उसी समय या उससे भी थोड़ा पहले जो दूसरे चिंतक थे वे कठिन प्रश्नों का उत्तर ढूंढने का प्रयास कर रहे थे। मतलब तब जो तत्कालीन प्रश्न उनके मन में आ रहे थे जो थोड़े से कठिन थे, जिनका जो उत्तर या जो आंसर पाना था वो इतना इजी नहीं था। उन क्वेश्चन में क्या था कि मृत्यु के बाद का जीवन क्या हो, क्या होगा या मतलब कैसा होगा, इसके बारे में वह जानना चाहते थे। एक क्वेश्चन ये था। दूसरा था कि जो यज्ञ होते हैं ना उनकी उपयोगिता क्या है। जैसे कि ब्राह्मण जो थे वो यज्ञ किया करते थे, तो उन यज्ञ की क्या उपयोगिता है। तो वे जो चिंतक थे वो इसके बारे में बहुत चिंतन करते थे कि इन दोनों का मतलब एंड कंडीशन क्या है, इनका हमें क्या आंसर मिलेगा। बहुत से जो चिंतक थे, विचारक थे, उनका यह मानना था कि विश्व में कुछ तो ऐसा है जो कि स्थायी है। स्थायी मतलब कि जो मृत्यु के बाद भी बचा है, मतलब मृत्यु हो जाने के बाद वो खत्म नहीं होता, जिसे आप उसे आत्मा कह सकते हैं। ठीक है, आत्मा या ब्रह्म जो है वो मृत्यु के बाद भी विद्यमान है। ऐसा जो विचारक हैं वे मानते हैं कि लोगों की मृत्यु के बाद उनका शरीर चला जाता है पर उनकी आत्मा वह रहती है, वो चिरंजीव है। और लास्ट में उनका ये मानना था कि आत्मा और ब्रह्म, ब्रह्म अथवा सार्वभौम आत्मा के रूप में किया गया है, मतलब आत्मा और ब्रह्म जो है वो एक ही है, ऐसा कई विचारों का मानना है। अब जी ये टाइप के विचार है ना कि यज्ञ की क्या उपयोगिता है और आत्मा मृत्यु के बाद भी विद्यमान रहती है, तो ये सारे विचार जो हैं वो उपनिषद में इनका संकलन किया गया है, इन ये सारे उपनिषद में लिखे गए हैं। और उपनिषद क्या है, वह उत्तर वैदिक ग्रंथ है। उत्तर वैदिक ग्रंथ, उत्तर मतलब बात, वैदिक ग्रंथ जो आपको चार वेद, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद और यजुर्वेद, ये चार जो वेद हैं ये वैदिक काल के ग्रंथ है। उत्तर वैदिक काल के ग्रंथ मतलब इस काल के बाद में जो उत्तर यानी उसके जो आगे का काल हुआ उसमें उपनिषद एक तरीके का वैदिक ग्रंथ का हिस्सा है, उत्तर वैदिक ग्रंथ का। तो इसमें ये सारे विचार संकलित हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि उपनिषद का शाब्दिक अर्थ होता है गुरु के समीप बैठना।
इन ग्रंथों में अध्यापकों और विद्यार्थियों के बीच बातचीत का संकलन किया गया है। प्राय ये जो विचार हैं वो सामान्य वार्तालाप के रूप में प्रस्तुत किए। अब जैसे कि जो स्टूडेंट हैं और जो अध्यापक हैं उनमें किसी टॉपिक पर विचार विमर्श हो रहा होगा तो इन सब का संकलन किया गया है उपनिषद में। और ये एज अ जैसे कि जैसे कन्वर्सेशन उनकी होती थी वैसा ही उसमें भी वर्णन किया गया है। अब जो हम ये सामने आपके बॉक्स में दिया गया है भारतीय दर्शन की छह पद्धतियां जो षट दर्शन के नाम से जानी जाती हैं। सदियों से भारत द्वारा सत्य की बौद्धिक खोज का प्रतिनिधित्व दर्शन की छह शाखाओं में किया गया है। मतलब जो सत्य की बौद्धिक खोज, आप इसमें खाली खोज पर मत जाइए, सत्य की बौद्धिक खोज का प्रतिनिधित्व है वो छह शाखा में किया गया है। छह शाखाएं कौन कौन सी हैं? वैशेषिक, न्याय, सांख्य, योग, पूर्व मीमांसा और वेदांत या उत्तर मीमांसा। आपको इन छह के नाम ध्यान रखने हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ये यूपीएससी के पेपर में भी पूछे जाते हैं। अब इनकी स्थापना कैसे की थी आपको वो भी ध्यान रखनी है कि वैशेषिक की स्थापना की थी ऋषि कणद ने, वेदांत की की थी गौतम ने, सांख्य की की थी कपिल ने, कपिल मुनि ने, योग की की थी पतंजलि ने, पूर्व मीमांसा की की थी जैमिनी ने और उत्तर मीमांसा या वेदांत की की थी व्यास ने। तो आपको इनके जो संस्थापक हैं उनके बारे में भी नोट्स में लिखना है। ये जो छह पद्धतियां हैं ना, इनकी चर्चा आज भी इनफैक्ट की जाती है। अब जो जर्मन मूल के ब्रिटिश भारतविद हैं फ्रेडरिक मैक्स मूलर के अनुसार दर्शन की इन छह शाखाओं का विकास कई पीढ़ियों के दौरान व्यक्तिगत विचारकों के योगदान से हुआ है। मतलब इसमें किसी एक व्यक्ति का विचार निहित है, जैसे इसमें संस्थापक का नाम दिया गया है ना, तो इसमें व्यक्तिगत विचार निहित है। पर्टिकुलर एक व्यक्ति ने इन विचारों की या इन दर्शनों को स्थापित या उनका स्थापना की है। ये जो विचार है ये एक दूसरे से भिन्न है, ये छह के छह सेम नहीं है, ये अलग अलग है। पर जो इनकी जो बेसिक चीज है, जो आधा सत्य के प्रति जो इनकी समझ है वो लगभग मैच होती है, बाकी पूरा मैच नहीं होता। अब एक और स्टोरी आई है, आ, मतलब स्टोरी क्या है, ये भी एक कन्वर्सेशन है, आ, इसका नाम बुद्धिमान भिखारी है। यह जो है वह छांदोग्य उपनिषद एक फेमस उपनिषद है, उसकी कहानी पर आधारित है। शौनक और अभिप्रतारण नामक दो ऋषि सार्वभौम आत्मा की उपासना करते थे। एक बार जो ही वे भोजन करने के लिए बैठे, एक भिखारी आया और भोजन मांगने लगा। शौनक ने कहा, हम तुम्हें कुछ नहीं देख सकते। भिखारी ने पूछा, विद्वजन आप किसकी उपासना करते हैं? तो अभिप्रतारण ने उत्तर दिया, सार्वभौम आत्मा की। तो ओ, इसका मतलब आप ये जानते हैं कि यह सार्वभौम आत्मा संपूर्ण विश्व में विद्यमान है, ये सब भिखारी ने क्वेश्चन किया। तब ऋषियों ने कहा, हाँ हाँ, हम सब जानते हैं। फिर भिखारी ने पूछा, अगर यह सार्वभौम आत्मा संपूर्ण विश्व में विद्यमान है तो यह मेरे अंदर भी विद्यमान है। मैं कौन हूँ? मैं इस विश्व का एक भाग ही तो हूँ। तो वो ये कहना चाह रहा है कि आप जिस आत्मा की पूजा कर रहे हैं, जिनकी आप उपासना कर रहे हैं, वो ओनली मरने के बाद नहीं विद्यमान है, वो हर एक इंसान के अंदर भी विद्यमान है। तो वो जैसे वो भोजन देने के लिए मना कर रहे थे तो उन्होंने बता रहा था कि मैं भी एक विश्व का हिस्सा हूँ और वह सार्वभौम आत्मा मेरे अंदर भी निहित है। तो ये छांदोग्य उपनिषद में इस कन्वर्सेशन का वर्णन किया गया है। अब इससे पहले हम उपनिषद के बारे में पढ़ रहे थे। लास्ट हमने छोड़ा कि उपनिषद का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, गुरु के समीप बैठना, और इसमें अध्यापक और विद्यार्थियों के बीच जो वार्तालाप होती है उनका संकलन है। अब ये जो चर्चा करते थे उनमें भाग लेने वाले जो लोग थे वो अधिकांशतः थे पुरुष, ब्राह्मण और राजा। अब इसमें जो महिला थी वो गार्गी और मैत्रेयी जैसी जो स्त्री विचारक थी उनका भी उल्लेख मिलता है। और जो गार्गी है वो वाद विवाद में भाग लेने के लिए अनेक राज दरबारों में जाया करती थी। ये एक स्त्री विचारक है गार्गी, इनका नाम आप लोगों ने सुना होगा। जो निर्धन व्यक्ति थे वे इस तरह के वाद विवाद में बहुत कम हिस्सा लेते थे और बाकी जो अन्य महिलाएं थी वे भी हिस्सा नहीं लेती थी। अब जैसे निर्धन व्यक्ति की बात की गई है तो उसमें एक सत्यकाम जाबाल नाम का एक निर्धन व्यक्ति था और उसका जो नाम है वो उसकी दासी माँ के नाम पर पड़ा। वो एक दासी का पुत्र था। पर जो सत्यकाम के मन में सत्य जानने की तीव्र इच्छा, जिज्ञासा उत्पन्न हुई। गौतम नामक एक ब्राह्मण ने उन्हें अपने विद्यार्थी के रूप में स्वीकार किया और वह अपने समय के सर्वाधिक प्रसिद्ध विचारकों में से एक बन गया। क्योंकि हालांकि ये एक एक्सेप्शन है कि किसी निर्धन को इस टाइप के सम्मेलन में भाग लेने के लिए या इस टाइप के वाद विवाद में भाग लेने के लिए हिस्सा मिलता था। तो ये जो मैंने आपको नाम बताया, यह एक दासी का पुत्र था सत्यकाम जाबाल। उपनिषदों के कई विचारों का विकास बाद में प्रसिद्ध विचारक शंकराचार्य के द्वारा किया गया। अब शंकराचार्य की डिटेल हम चैप्टर नंबर सेवन में पढ़ेंगे। अब हम देखेंगे व्याकरणविद पाणिनि के बारे में। ये भी एक तरीके के विद्वान थे जो संस्कृत भाषा में व्याकरण की उन्होंने रचना की थी। संस्कृत भाषा के व्याकरण की रचना पाणिनि ने की थी।
पाणिनि ने स्वरों और व्यंजनों को एक विशेष क्रम में रखकर उनके आधार पर सूत्रों की रचना की। ये जो सूत्र थे वो बीजगणित के सूत्रों से काफी मिलते जुलते थे और इनका प्रयोग उन्होंने संस्कृत भाषा के प्रयोगों के नियम लघु सूत्र लगभग तीन हजार के आसपास उसके रूप में किया था। तो अब तक हमने बौद्ध धर्म के बारे में पढ़ा कि किस प्रकार महात्मा बुद्ध ने ज्ञान की खोज में अपना घर छोड़ा था, उसके बाद उन्होंने तपस्या करके ज्ञान अर्जित किया, सारनाथ में अपना पहला उपदेश दिया। फिर उसके बाद में हमने पढ़ा उपनिषद के बारे में कि किस प्रकार उपनिषद में जैसे गुरु के समीप बैठकर उनके जो स्टूडेंट थे वे विचार विमर्श करते थे, वार्तालाप करते थे, उन सबका संकलन हमें मिलता है उपनिषद में, जो उत्तर वैदिक ग्रंथों का एक भाग है। तो ये सारे आपको नोट्स बनाने हैं। अब हम पढ़ेंगे जैन धर्म के बारे में। 2500 वर्ष पूर्व जो जैन धर्म के चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर हैं वर्तमान महावीर ने अपने विचारों का प्रसार किया। वे जो थे वे वज्जी संघ से संबंधित थे, लिच्छवी कुल के एक क्षत्रिय राजकुमार थे। वज्जी संघ जिसका हमने चैप्टर नंबर पांच में अच्छे से वर्णन किया है। तीस वर्ष की आयु में उन्होंने घर छोड़ दिया और जंगल में रहने लगे। बारह वर्ष तक उन्होंने कठिन और एकाकी जीवन व्यतीत किया और उसके बाद उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। उनकी जो शिक्षा थी सरल थी। सत्य जानने की इच्छा रखने वाले प्रत्येक स्त्री व पुरुष को अपना घर छोड़ देना चाहिए। ये उनका मानना था कि अगर तुम्हें सत्य जानना है, चाहे वो स्त्री हो चाहे पुरुष हो, उसके लिए तुम्हें अपना घर छोड़ना पड़ेगा। उन्हें अहिंसा के नियमों का कड़ाई से पालन करना चाहिए। मतलब किसी को, किसी भी जीव को न तो न कष्ट देना चाहिए, न ही उनकी हत्या करनी है। ये उनका अहिंसा, मतलब उन्हें हिंसा नहीं करनी है, ये उनका एक मूल सिद्धांत था। महावीर का कहना था सभी जीव जीना चाहते हैं, सभी के लिए जीवन प्रिय है, तो ये उनका अधिकार है और तुम्हें कोई राइट नहीं है कि तुम उनका अधिकार छीनो हिंसा करके। इन्होंने, महावीर ने भी अपनी शिक्षा प्राकृत में दी थी, जिस प्रकार बौद्ध ने, बुद्ध ने दी थी। यही कारण है कि साधारण जन भी उनके तथा उनके अनुयायियों की शिक्षा को समझ सके। ये इनका मेन रीजन होता था कि ये जन साधारण की भाषा थी। देश के अलग अलग हिस्सों में प्राकृत के अलग अलग रूप प्रचलित थे। प्रचलन क्षेत्र के आधार पर ही आ, उनके अलग अलग नाम थे। जैसे मगध में बोली जाने वाली जो प्राकृत थी वो मगधी कहलाती थी। मतलब एरिया वाइज जो भाषा होती है वो उनका वो रूप धारण कर लेती है। जैसे कि प्राकृत मगध में मगधी कहलाती है। ऐसा जैन नाम से जाने गए महावीर के अनुयायियों को भोजन के लिए भिक्षा मांगकर सादा जीवन बिताना होता था। मतलब आपको अगर भोजन करना है तो आप भिक्षा मांगिए, आप सादा जीवन व्यतीत कीजिए, पूरी तरह ईमानदार रहिए, चोरी नहीं करनी है आपको और ब्रह्मचर्य का पालन करना है। और पुरुष जो होते थे वो वस्त्रों सहित सब कुछ त्याग देते थे। इसमें भी जैसे जैन धर्म की दो शाखाएं हो गई, श्वेतांबर और दिगंबर। तो जो श्वेतांबर वाले थे वे वस्त्र पहना करते हैं और जो दिगंबर जो शाखा है उनमें पुरुषों को वस्त्र पहनने की परमिशन नहीं होती है। ये इनके जैन धर्म के पांच जो सत्य हैं, अहिंसा, ब्रह्मचर्य इसमें लिख रखा है, अस्तेय, अपरिग्रह। तो इसमें जैसे बताया गया है कि आपको हिंसा नहीं करनी है, ईमानदार रहना है, सादा जीवन व्यतीत करना है, चोरी नहीं करनी है, झूठ नहीं बोलना है और ब्रह्मचर्य का पालन करना है। अब ये जो नियम थे वो हर किसी को, हर किसी के फॉलो करने की बस की बात नहीं थी। कई लोगों ने तो सत्य की खोज के लिए अपने घरों को छोड़ दिया और कई ने अपने घर पर ही रुके और भिक्षु भिक्षुणी बने लोगों को भोजन प्रदान कर उनकी सहायता करते थे। वो जिन्होंने घर छोड़ा उन्होंने तो सत्य की खोज करने में तपस्या शुरू कर दी, बाकी जिन्होंने नहीं छोड़ा वो जो पहले के भिक्षु थे उनको वो भोजन खिलाते थे। व्यापारियों ने जैन धर्म का समर्थन किया। किसानों के लिए इन नियमों का पालन अत्यंत कठिन था क्योंकि फसल की रक्षा के लिए उन्हें कीड़े मकोड़ों को मारना पड़ता था। पर ये जैन धर्म का रूल था मेन कि आपको अहिंसा अपनानी है, यानी हिंसा नहीं करनी है। तो ये किसान थोड़ा इसको नहीं फॉलो कर पाते थे। बाद की सदियों में जैन धर्म उत्तर भारत के कई हिस्सों के साथ साथ गुजरात, तमिलनाडु और कर्नाटक में भी फैल गया। महावीर और उनके जो अनुयायी हैं उनकी शिक्षाएं कई शताब्दियों तक मौखिक रूप में ही रही और मतलब इसे ओरली दी जाती थी। बाकी वर्तमान में जो जैन धर्म की शिक्षाएं हैं वह गुजरात के जो वल्लभी नामक स्थान है वहां पर लिखी गई थी लगभग 1500 वर्ष पूर्व। अब जो जैन शब्द है वो जिन शब्द से निकला है, उसका अर्थ होता है विजेता। अब हम देखेंगे संघ के बारे में। संघ होता है कि संघ का मतलब होता है संगठन, ठीक है। ऐसा स्थान जहाँ पे जो लोग हैं जो घर का त्याग करते हैं सत्य की खोज करने के लिए, जहाँ पे लोग तपस्या करते हैं, उस स्थान पर लोग एक साथ रहें, तो वो जो स्थान है वह है संघ। संघ एक तरीके का संगठन था जहाँ पर घर का त्याग करने वाले जो लोग हैं वो एक साथ रह सके। तो ये दोनों कंसेप्ट कि आपको घर का त्याग करना है सत्य की खोज में, तो वो महावीर ने भी दिया था और बुद्ध ने भी दिया था। संघ में रहने वाले जो बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाए गए जो नियम थे वे विनय पिटक नामक ग्रंथ में मिलते हैं। ये बौद्ध धर्म के बारे में बताया गया है। बौद्ध धर्म के जैसे तीन पिटक है, सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। तो जो बौद्ध भिक्षुओं के नियम है वे विनय पिटक में है और विनय पिटक में जैसे रूल उसमें बताए गए तो उसमें से था कि जो संघ है उसमें पुरुष और स्त्री अलग अलग रहते थे और कोई भी व्यक्ति चाहे पुरुष हो चाहे स्त्री हो संघ में प्रवेश ले सकता था। इसका मतलब इसमें किसी प्रकार का भेदभाव नहीं था। और अगर कोई बच्चा उसमें प्रवेश लेना चाहता है तो उसको अपनी जो पेरेंट्स हैं उनकी परमिशन चाहिए। कोई दास लेना चाहता है तो उसे अपनी स्वामी की परमिशन लेनी होगी और जो भी कर्जदार हैं या जो राजा के यहाँ पे काम कर रहे हैं उनको राजा की परमिशन लेनी होगी। बाकी जो एडल्ट हैं वे इसमें आ सकते हैं। और हालांकि जो स्त्री थी उसे भी अपने पति की अनुमति लेनी होती थी। जो संघ में प्रवेश कर लेते थे उनका जो जीवन था वह बहुत सादा था और मोस्टली टाइम तो वे ध्यान ही करते थे। एक जब उन्हें खाना खाना होता था, मतलब उसके लिए भी एक फिक्स टाइम होता था खाने के लिए, वह शहर और आसपास के गांव में जाकर भिक्षा मांगते थे और भिक्षा मांग के वे अपना खाना खाते थे। इसी कारण से इन्हें भिक्षु और भिक्षुणी कहा गया। जो वहाँ पे संघ के लोग थे उन्हें भिक्षु और भिक्षुणी कहा गया, मतलब एक बोलचाल की भाषा में उनके लिए वह एक नाम आ गया। वे आम लोगों को शिक्षा देते थे और वे एक दूसरे की सहायता करते थे। लड़ाई निपटारा कभी हो, किसी भी चीज पर डिस्प्यूट होता था तो उसके लिए उनके वे बैठक का अरेंजमेंट भी करते थे। अब जो संघ में शामिल होने वाले लोग थे उनमें कोई वर्ण या कास्ट का भी ऐसी कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं थी। उसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, व्यापारी, मजदूर, नाई, गणिकाएं, दास सब आ सकती थी। इनमें जो संघ में आने वाले जो लोग थे उनमें बहुतों ने बुद्ध की शिक्षाओं के विषय में लिखा और कुछ ने संघ में जो उनका जीवन था, जिस प्रकार से उन्होंने जीवन जिया, उनके बारे में भी उन्होंने कुछ कविताएं लिखी। अब आप एक ये चित्र देख रहे हैं, आपके सामने ये चित्र है। यह पहाड़ी को काटकर बनाई गई एक गुफा है जो महाराष्ट्र के कार्ले में स्थित है और भिक्षु जो भिक्षुणी है वो इस तरीके की गुफा में रहते थे जो पहाड़ी को काटकर बनाई गई थी। अब हम देखेंगे विहार। विहार क्या होता है? जैन और बौद्ध जो भिक्षु थे वो पूरे साल एक स्थान से दूसरे स्थान घूमते हुए उपदेश देते थे। वो ऐसा तो था नहीं कि एक स्थान पर बैठना ही है, पर जब वर्षा ऋतु होती थी तब उनके लिए थोड़ा कठिन हो जाता था कि वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाके उपदेश दें। तो ऐसे स्थान ऐसे कंडीशन में क्या होते थे कि वे जो अनुयायी थे वह कुछ अस्थायी निवास बना देते थे। जो ये अभी मैंने आपको गुफा बनाई वो एक तरीके की वही स्थान है जिसका मेंशन अभी इसमें किया गया है कि वर्षा ऋतु में जहाँ वे रेस्ट कर लेते थे, अपना एक अस्थायी निवास बनाते थे जहाँ पे वे तपस्या करते थे जब तक उन्हें उपदेश देने मिले वर्षा ऋतु के बाद। तो जैसे जैसे समय बीतता गया, भिक्षु भिक्षुणियों ने स्वयं और उनके समर्थकों ने अनेक अनेक स्थायी शरण स्थलों की आवश्यकता का अनुभव किया। तो ये जो स्थायी शरण स्थल थे उन्हें विहार कहा गया। और पहले तो विहार लकड़ी के बनाए गए, बाद में जैसे अगर उनको एकदम स्थायी करना था तो उन्होंने ईंटों का प्रयोग भी किया। और इनका जो अधिकतर ये पश्चिम भारत में बनाए गए थे विहार। प्रायः किसी धनी व्यापारी, राजा अथवा भूस्वामी द्वारा दान में दी गई भूमि पर विहार का निर्माण होता था, क्योंकि उनके पास तो इतना पैसा होगा नहीं कि वे एक तो पहली बात घर को छोड़कर वे उपदेश दे रहे हैं, उसके बाद वे कंस्ट्रक्शन कराएं। तो राजा, भूस्वामी या जो उनको दान में भूमि मिलती थी वहीं वे विहार बना लेते थे, अपना स्थायी निवास बना लेते थे। स्थानीय जो व्यक्ति थे वे भिक्षु भिक्षुणियों के लिए भोजन, वस्त्र, दवाइयां लेकर आते थे, जिसके बदले में वे उन्हें शिक्षा देते थे। मतलब इनका जो वो केश लेन देन वाला कोई हिसाब नहीं था, तुम हमें शिक्षा दे रहे हो तो बदले में उन्हें भोजन, वस्त्र, दवाई, जो भी उनकी बेसिक नीड्स थी वो उन्हें मिल जाती थी। आने वाली शताब्दियों में बौद्ध धर्म उपमहाद्वीप के विभिन्न स्थलों में फैला। इसके बारे में हम आगे डिटेल में पढ़ते जाएंगे। अब हम देखेंगे आश्रम व्यवस्था के बारे में। ब्राह्मणों ने आश्रम व्यवस्था का विकास किया। आश्रम कितने चार प्रकार के होते हैं। आश्रम मतलब लोगों द्वारा रहने और ध्यान करने के लिए प्रयोग में आने वाला स्थान नहीं है। जैसे कि आपको लगता हो कि आश्रम वह स्थान है जहाँ पे लोग रहेंगे, ध्यान लगाएंगे और तपस्या करेंगे, वह आश्रम नहीं। आश्रम यहाँ पे बताया गया है कि एक जीवन का चरण, जीवन का एक फेज है ये। जैसे चार काल में जीवन को बांटा गया है। प्राचीन काल में क्या कि व्यक्ति की जो एवरेज आयु थी वो सौ वर्ष मानी गई। ऐसा माना जाता था कि एक व्यक्ति सौ वर्ष अगर जीता है तो 25 25 25 साल के चार सेट बनाए, ठीक है। तो एक ये जो सेट था उसको नाम दिया आश्रम, चरण उसको नाम दिया आश्रम। तो चार आश्रम हो गए। पहला था ब्रह्मचर्य, दूसरा था गृहस्थ, तीसरा था वानप्रस्थ और चौथा था संन्यास। ब्रह्मचर्य आश्रम क्या था, उसमें ये जो आश्रम व्यवस्था है ना, इससे शूद्रों को थोड़ा दूर रखा गया। तो ब्रह्मचर्य आश्रम के अंतर्गत जो ब्राह्मण, क्षत्रिय और जो वैश्य थे उनसे यह आशा की जाती थी कि वे इस दौरान सादा जीवन बिताएं और विद्या अध्ययन करें। मतलब जन्म से लेके 25 वर्ष तक का जो पहला आश्रम था, जैसे चार सेट बनाए ना 25 साल के, पहला जीरो से 25 वर्ष ब्रह्मचर्य आश्रम, उसमें ऐसा था कि आपको सादा जीवन बिताना है, उसके साथ साथ वेदों का अध्ययन करना है, विद्या अध्ययन करना है। फिर 25 साल से 50 साल, इससे इसमें यह आशा की जाती है कि विवाह कर गृहस्थ के रूप में रहना है और अपने परिवार का निर्माण करना है। उसके बाद था वानप्रस्थ आश्रम, उसमें पचास से पिचहत्तर वर्ष का था। उसके अंदर ऐसा था कि घर का निर्माण करने के बाद आप जंगल में रहकर साधना करो, मतलब जं, जंगल की तरफ निकल जाओ और साधना करो। और अंततः पिचहत्तर से सौ वर्ष जो लास्ट आश्रम था सन्यासी, संन्यास आश्रम, उसमें ऐसा था कि आप सन्यासी बन जाओ, यानी सब कुछ त्याग दो और सन्यासी बन जाओ। इसमें मेन उद्देश्य क्या था कि जो गृहस्थ आश्रम है उसके अलावा आप जो पूरा टाइम है वो ध्यान में लगाओ। अब जो वेद पढ़ती थी उनमें स्त्रियों को वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी और उनके जो उनके जो पति थे उनके द्वारा पालन किए जाने वाले आश्रमों का ही उन्हें अनुसरण करना होता था। ठीक है, तो इस प्रकार इस चैप्टर में हमने सबसे पहले बौद्ध धर्म के बारे में देखा, फिर उपनिषद के बारे में देखा, फिर जैन धर्म के बारे में देखा, फिर जैन और बौद्ध धर्म के जो कॉमन सी चीजें थी जैसे उन्होंने विहार बनाए थे वो देखा, उसके बाद में आश्रम व्यवस्था के बारे में देखा। तो इन सबको आपको साथ साथ नोट्स बनाने हैं और उनका डेली रीडिंग करेंगे तो आपको ये पूरा समझ आ जाएगा। अब हम ईरान के बारे में देखेंगे। जरथुस्त्र एक ईरानी पैगंबर थे। उनकी शिक्षाओं का जो संकलन है वो जैन अवेस्ता नामक ग्रंथ में मिलता है। जैन अवेस्ता की भाषा और इसमें वर्णित जो रीति रिवाज है वह जो वेदों की भाषा है और उनके जो रीति रिवाज है, उनके जी जो शिक्षा दीक्षा है उनसे काफी मिलती जुलती है। जरथुस्त्र जो थे उनकी मूल शिक्षा का सूत्र है सद्विचार, सद्वचन और सत्कार्य। तो वैसे इसका एग्जाम पर्सपेक्टिव से इसका कोई इतना मतलब नहीं है, ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, पर NCERT में दिया गया है इसीलिए आप इसे पढ़ लीजिएगा। आप वीडियो को पॉज करके इसका स्क्रीनशॉट लेके इसको पढ़ सकते हैं। बाकी ये जनरल नॉलेज के हिसाब से ही है, इसका एग्जाम में इतना कोई रोल नहीं है। तो इस प्रकार NCERT history class 6 इसका ये हमारा सिक्स चैप्टर पूरा होता है। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो आप उन्हें लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, youtube के मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आप मेरी आने वाली हर वीडियो से अपडेट होते रहेंगे। अगर आप मुझसे किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you so much.